आज अनुराग कश्यब निर्देशित रमन रागव 2.0 बॉक्स ओफिस पर रिलीज हो गई फिल्म के कहानी आधारित है 1960 के दर्शक के खूखार साइको किलर रमन रागव दौरा की गई सीरियल किलिंग्स में रमन रागव पे अनुराग कश्यब से पहले फिल्मेकर शंकर रागवन 70 मिनट की एक शौट फिल्म बना चुके हैं जिसके लीड रोल में रगवीर यादो थे रमन रगव 2.0 के लीड रोल में है नवाजुदीन सिद्धिकी और उनके साथ पुलिस ओफिसर्स की भूमिका में है मसाल फेम विक्की कौशल 69th कांस फिल्म फेस्टिवल में जब ये फिल्म दिखाई गई तो नवाजुदीन को उनकी परफॉर्मेंस के लिए इस्टेंडिंग ओवेशन मिला नवाजुदीन अपने अभिना का अल्रेडी लोहा मनवा चुके हैं और उनकी तकरिवन साथ फिल्में कांस में दिखाई जा चुकी है ये फिल्म एक डॉक्यू ड्रामा प्रतीत होती है इस फिल्म के कहानी एक साइकोपैथ किलर की दिखाई गई है जो लोगों को लोहे की रॉट से मार डालता है इसकी मांसिक इस्तिस समझने के लिए ये जानने कि ये अपनी बहन अपने जीजा और छे साल के भांजे को सिर्फ इस वज़े से मार देता है कि उसका भांजा बहुत बोलता है और इन्ही हत्याओं के सिल्सले में वो एक पुलिस आफिसर यानि विक्की कोशल से भिर जाता है जो कि एक ड्रग एडिक्ट है उसके बात क्या होता है ये जानने के लिए आपका फिल्म देखना जरूरी है क्योंकि मैं यहां पे मुवी का रिव्यू करता हूँ फिल्म के कहानी नहीं सुनाता हूँ अभिने फिल्मे अभिने की बात करें तो किर्दार ये दिन वाज़ित दीन निभा रहे हूँ तो कहना है क्या वे एक बहतरीन मजे हुए कलाकार है उन्होंने अपने अभिने से फिल्म में चान डाल दी है उन्होंने किर्दार को पूरी तरह से जिया है वहीं विक्की कौशल का अभिने भी शांदार है फिल्म में वाइलन्स है जो कहानी का हिस्सा है अगर हम कहानी की बात करें तो कहानी तो अच्छी है लेकिन डाइरेक्शन अतना मजोथ नहीं क्योंकि इस तरह के फिल्म की पेस अच्छी होनी चाहिए वेना बोरियत हो जाती है और यह फिल्म अपनी पेस की ज़ह से बोर करती है और दर्शिकों पे पकर बना पाने में काम्याब नहीं हो पाती लेकिन सिनेमेटरग्राफी बढ़िया है हर तरह के शॉट्स को बखू भी फिल्म आया गया है Locations कहानी के अनुरूप है Music रामसंपत का है और कहानी से जल करता है Overall फिल्म ठीक ठाक है आप इसे देख भी सकते हैं और छोड़ भी सकते हैं फिल्म को A Certificate मिला है तो आप बच्चों के साथ इसे नहीं देख सकते हैं रमन रागहो 2.0 को मेरी रेटिंग है 2.0 रवीन गौतम को दीज़े इजाज़त अगर आप सही सटीक और अनबायस movie reviews चाहते हैं तो आप हमारे चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें फिर मेरेंगे दोस्तों किसी नई फिल्म के रिव्यू के साथ